सो, कैसे आप सभी लोग, स्वागत है एक और न्यू वीडियो में। और आज हम बात करेंगे Realme UI 5.0 base Android 14 update के बारे में। दोस्तों लगभग सभी डिवाइस के अंदर Realme UI 4.0 base Android 13 का अपडेट जो है वो रिलीज़ हो गया है और डेफिनेटली अगस्त मंथ तक Realme को कंप्लीट करना था Realme UI 4.0 base Android 13 के स्टेबल अपडेट, और Realme ने वो कंप्लीट कर दिया है। अब जो बारी है Realme UI 5.0 का। According to Realme UI 4.0 update user feedback, Realme UI 4.0 अभी तक का Realme का सबसे घटिया UI है। और इसी यूज़र एक्सपीरियंस के साथ मैं आपको बता सकता हूँ कि Realme UI 4.0 का जो प्रॉब्लम है, network issue, green line issue, data instability, data leakage का प्रॉब्लम, इतने सारे प्रॉब्लम हमें देखने को मिला है Realme UI 4.0 base Android 13 update के साथ, जो Realme UI 4.0 को Realme का सबसे घटिया UI बनाता है। इससे पहले भी बहुत सारे UI Realme ने लॉन्च करा है, बट वो सभी अच्छे थे, बट 4.0 का माजरा कुछ अलग ही है यहाँ पे। और आज हम आपको बताएंगे कि कैसे Realme को Realme UI 5.0 के अंदर क्या कुछ इंप्रूवमेंट लाना चाहिए ताकि Realme UI का जो यूज़र एक्सपीरियंस है वो बहुत बेटर निकल के आए। पहले के जो Realme की UI थे, Realme UI 1.0, Realme UI 2.0, Realme UI 3.0, ये बहुत बेटर UI थे। बट यहाँ पे Realme UI 4.0 पूरा उल्टा हो गया भाई, माजरा पूरा उल्टा हो गया यहाँ पे। Realme UI 4.0 का एक्सपीरियंस, यूज़र एक्सपीरियंस, परफॉर्मेंस सब कुछ सबसे घटिया निकला। पहले के जो तीन UI थे वो बहुत अच्छा था, but 4.0 is unlucky one for Realme। अब बात करेंगे कि क्या कुछ इंप्रूवमेंट Realme को यहाँ पे करना चाहिए Realme UI 5.0 के अंदर। तो पांच ऐसी जगह है जहाँ पे Realme को इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है Realme UI 5.0 के अंदर, तभी जाके Realme UI का जो यूज़र एक्सपीरियंस है वो बेटर निकल के आएगा। और ये मेरा बात नहीं है, ये सभी लोग कह रहे हैं, जो लोग Realme के डिवाइस यूज़ करते हैं वो सभी लोग कह रहे हैं कि Realme UI 5.0 के साथ कुछ ऐसे चेंज लाना चाहिए जो सभी डिवाइस में हमें देखने को मिले, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं क्या है वो फाइव पार्ट जिन्हें Realme को इम्प्रूवमेंट करना चाहिए Realme UI 5.0 के अंदर। The first one is same features in all device excluding AOD। इसका मतलब मैं आपको समझा देता हूँ। मतलब Realme के सभी डिवाइस में सेम फीचर्स प्रोवाइड करना चाहिए Realme UI 5.0 के अपडेट के साथ। Realme UI 4.0 के साथ बहुत सारे भेदभाव हुआ है, मैं आपको बता दूं। Realme 9 5G SE के अंदर सभी फीचर्स देखने को मिला है, बट Realme 9 5G के अंदर सभी फीचर्स नहीं मिला है। वहाँ पे सुपर विजिट से लेके फोल्डर एक्स्ट्रा लार्ज करने का भी फीचर्स है, बट Realme 9 5G के अंदर ऐसा कुछ भी फीचर्स Realme ने प्रोवाइड नहीं करा। तो इस तरह का भेदभाव करना Realme UI 5.0 से Realme को बंद करना चाहिए, तभी जाके Realme UI 5.0 hit होगा। और हमने एक्सक्लूडिंग AOD क्यों कहा मैं आपको बता दूं, क्योंकि AOD सभी डिवाइस में पॉसिबल नहीं है, सिर्फ AMOLED display वाला डिवाइस में ही AOD possible है, ठीक है। तो यहाँ पे AOD को हम एक्सक्लूडिंग रखते हैं, बट बाकी जो फीचर्स है वो सभी डिवाइस में सेम आना चाहिए Realme UI 5.0 के साथ। Second part is better optimization. दोस्तों Realme UI 4.0 मैं कहूँगा एकदम भी ऑप्टिमाइज नहीं है। क्यों नहीं है मैं आपको बता दूँ, क्योंकि after Realme UI 4.0 stable update device में इतने सारे बग्स है, इतने सारे बग्स है कि आप गिनते गिनते थक जाओगे। तो इसीलिए मैं कहता हूँ कि Realme UI 4.0 update एकदम भी ऑप्टिमाइज नहीं है, ठीक है। बट Realme को यहाँ पे ध्यान देना चाहिए। नेक्स्ट अपडेट जो होगा Realme UI 5.0 जो बहुत ही जल्दी रिलीज़ होगा, वहाँ पे ऑप्टिमाइजेशन के ऊपर Realme को ज़रूर नज़र देना चाहिए यहाँ पे।
Part number three is more fluent. देखिए Realme UI 4.0 fluent तो है, बट सिर्फ 9 सीरीज़, 10 सीरीज़ एंड 11 सीरीज़ के लिए। और अगर आप थोड़ा सा बजट सीरीज़ पे चले जाइए Realme 4.0 के साथ, जैसे कि C twenty five S, C twenty five, Narzo fifty A, इन डिवाइस में आपको ये अपडेट इतना घटिया देखने को मिलेगा, इतना ज़्यादा लैग करता है, आप मतलब यूज़ ही नहीं कर पाओगे डिवाइस को, ठीक है। एनिमेशन वगैरह इतना ज़्यादा लैग ही होता है वहाँ पे। बट यहाँ पे Realme को काम करना चाहिए 5.0 के साथ। 5.0 जो होना चाहिए वो मोर फ्लुएंट होना चाहिए 4.0 की तुलना में, ठीक है। Number four is battery drain problem fix, ठीक है दोस्तों। Realme 3.0 के साथ इतना ज़्यादा बैटरी ड्रेन होता था, 4.0 के साथ उसे फिक्स होना था, बट उल्टा और भी बढ़ा दिया Realme ने बैटरी ड्रेन प्रॉब्लम को 4.0 के साथ, ठीक है। यहाँ पे 4.0 के बाद इतना ज़्यादा बैटरी ड्रेन होता है। मैं आपको थोड़ा सा एक एग्जांपल दे देता हूँ मेरा यूज़र एक्सपीरियंस से। मैं डिवाइस जो यूज़ करता हूँ वो है Realme 9 5G, और मैंने रात को 30% चार्ज दे के सो गया था और सुबह मैंने देखा कि मेरे डिवाइस में 6% चार्ज है, 24% बैटरी ड्रेन हो गया यहाँ पे 8 घंटे के अंदर, ठीक है। समझ सकते हो मैं 8 घंटा नींद लेता हूँ यहाँ पे, और 8 घंटे के अंदर 24% बैटरी इज़ ड्रेन. तो Realme को 5.0 के साथ इस प्रॉब्लम को सबसे पहले फिक्स करना चाहिए जो बैटरी ड्रेन का प्रॉब्लम है, ठीक है। आपको क्या लगता है नीचे हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। Number five is stop ad and recommendation. दोस्तों ये जो है Realme को इस डिपार्टमेंट पे सबसे ज़्यादा काम करना चाहिए, क्योंकि Realme UI 4.0 इसी टॉपिक पे सबसे ज़्यादा बदनाम हुआ है, ठीक है, कि Ads और रिकमेंडेशन इतना ज़्यादा है, हर जगह आपको Ads देखने को मिलता है, हर जगह रिकमेंडेशन है Realme की तरफ से, अगर आप बंद कर दो फिर भी आपको देखने को मिलता है। Realme UI 5.0 के साथ इस प्रॉब्लम को Realme को सबसे पहले फिक्स करना चाहिए, ताकि Realme के जो पुराने यूज़र एक्सपीरियंस थे वो फिर से उभर के आए, जो neat and clean user experience थे वो फिर से निकल के आए, ठीक है। आप महंगे महंगे फ़ोन प्रोवाइड कर रहे हो कम बजट पे, बट यूआई जो दे रहे हो वो सबसे घटिया दे रहे हो। अब यहाँ पे आपका यूआई अब MIUI से भी पीछे हो गया। पहले तो MIUI बदनाम था, अब Realme UI बदनाम हो रहा है यहाँ पे। ऐसा नहीं होना चाहिए भाई, Realme UI का भी कुछ अलग पहचान है, उसे फिर से Realme को हासिल करना चाहिए यहाँ पे। तो आपको क्या लगता है नीचे एक बार कमेंट करके जरूर बताना। मैं मिलता हूँ के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।